Hello and welcome to the KNOWLEDGE SOURCE. Boeing Super Hornet, which Indian Navy is buying, has cleared the ski-jump test and which is ready for the induction in Indian Navy. तो आज के सेशन में हम जानने की कोशिश करेंगे ये Super Hornet जो aircraft carrier है वो इंडिया खरीद रहा है, वो क्या है, किस तरीके की उसकी फंक्शन है और क्या इंडिया को ये Super Hornet जो ये खरीद रहा है, क्या उसकी रेंज जो है या फिर जो प्राइस टैग है उसके हिसाब से ये मैच करेगा Indian Navy की जो रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से। तो इस इस सेशन में हम सब कुछ ये डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं, आप हमारे Telegram चैनल और Facebook चैनल पर आकर हमसे जुड़ सकते हैं, जिसके लिंक डिस्क्रिप्शन में मेंशन्ड है। सो देखिए, अभी American aircraft Boeing उसकी कंपनी बनाती है Super Hornet जो बना इंडिया को डिलीवर्ड करने वाली है, स्पेशली Indian Navy के लिए। और अल्टीमेटली हम लास्ट अगर आने वाले चार पाँच सालों में देखें तो इंडियन एयरफोर्स भी इस Aircraft को खरीद सकती है। लेकिन अभी की सिचुएशन है कि Indian Navy ने इसके साथ एग्रीमेंट किया था अराउंड 2018 में, और उसमें जो Super Hornet F A-18 जो है वो Indian Navy इसको खरीदने वाला है। और ये अभी Ski-jump जो अभी टेस्ट होता है उसको ये क्लियर कर चुका है। और ये जब Ski-jump ये क्लियर कर चुका है तो इसका मीनिंग ये है कि ये aircraft carrier से ये लॉन्च हो सकेगा स्काई में, इसका मीनिंग ये है। सो अगर हम देखें कि ये जो aircraft carrier है Boeing जो ये कंपनी बनाती है वो Indian Navy को लेटेस्ट वर्जन की Super Hornet जो aircraft carrier Aircraft है वो इंडिया के साथ ये एग्रीमेंट हुआ था। और ये ये जो Super Hornet Block three Block three ये Aircraft है और इसमें जो फीचर्स जो एडवांस तरीके के electronics, display सिस्टम और कॉकपिट में भी कुछ चेंजेस किए गए हैं। इसके बाद ये इंडिया की सुटेबिलिटी के हिसाब से इसमें कुछ अरेंजमेंट किए गए थे। सो अगर मैं बात करूं कि ये जो एडवांस अफोर्डेबल सिस्टम जिसे हम बोल रहे हैं aircraft हॉर्नेट, Super Hornet जो है वो क्या इंडिया को स्पेशली अगर देखें हम कि इसके फीचर्स के अकॉर्डिंग या फिर क्या एडवांसमेंट इंडिया ने इंडिया इस कंपनी ने इंडिया के लिए स्पेशली लाया गया था इसमें, तो ये देख लेते हैं हम। देखिए सबसे पहले तो इसका अगर फीचर्स के बारे में बात करूँ तो ये एक मल्टी रोल सुपीरियर Aircraft है। तो इसका मतलब ये है कि कैपेबल टेक्निक, अगर मैं बोलूँ टैक्टिकल स्ट्राइक हो गया, एरियल रिकन्सेशन हो गया, एयर Defence हो गया, या फिर मैरीटाइम सिस्टम में अगर बोलूँ मैं, इसमें इन सब चीज़ों में ये कैरियर Aircraft बोलूँ ये बेहतरीन वर्क कर सकेगा। और इसमें जो टेक्नोलॉजीज लगाई गई हैं वो कटिंग एज टेक्नोलॉजी वो जो Boeing के हिसाब से ये बताया जा रहा है। और इसमें एनहेंस्ड कंप्यूटिंग और डेटा लिंक सिस्टम एडवांस किया गया है, कॉकपिट सिस्टम को कुछ चेंजेस किए गए हैं। तो इस तरीके के चेंजेस ये लाए गए हैं। और इसमें लाइफ स्टाइल अफोर्डेबिलिटी माना जा रहा है इसमें कि जो कंपनी का ये मानना है Boeing का कि ये इंडिया के लिए स्पेशली इसमें जो भी अफोर्डेबल कॉस्ट आएंगे और इंडिया के हिसाब से जो रिक्वायरमेंट थी उसको सुटेबल सुटेबल तरीके से ये हैंडल कर सकेगा। और ये जो Aircraft अगर मैं बोलूँ ये टेस्टेड है, अगर सऊदी अरेबिया भी इसको टेस्ट कर चुका है तो इसके हिसाब से ये जो Super Hornet जो है वो इंडिया के लिए अगर मैं बोलूँ वो बेहतरीन वर्क करेगा।
सो, अगर देखें हम कि क्या एडवांटेजेस इंडिया के लिए होंगे ये Super Hornet Aircraft जो खरीदना, देखिए सबसे पहले तो ये वर्ल्ड क्लास मैन्युफैक्चरिंग इकोसिस्टम हमारे देश में ये तैयार करेगा। आपको मालूम होगा कि जो मेक इन इंडिया का कॉन्सेप्ट प्राइम मिनिस्टर मोदी के द्वारा लाया गया था, तो उससे उसी की कंडीशन में ये जो अगर मैं बोलूँ ये एग्रीमेंट हुआ था डिफरेंट बोइंग कंपनीज के साथ और इंडियन कंपनी के साथ, तो उसमें ये कंपनी अगर देखें कि क्वेश्चन ये उठता है कि जो इंडियन एयरफोर्स या फिर नेवी जो है वो अराउंड 50 बिलियन की अमाउंट इस Aircraft को खरीदने में लगा रही है, तो क्या ये सही है या इसको क्या जायज़ ठहरा जा सकता है, ये क्वेश्चन उठता है। तो देखिए बोइंग जो है वो डेवलप कर रहा है ये Aircraft जो मैं बोलूँ अगर F/A-18 Super Hornet जो है ये पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स जो हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड है और महिंद्रा Defence सिस्टम, इन दोनों के साथ एग्रीमेंट हुआ था ईयर 2018 में कि यह Aircraft मेक इन इंडिया के थ्रू कंसेप्ट पे बनेगा, यानी कि इंडिया में मैन्युफैक्चर्ड होगा। तो इस तरीके से अगर हम देखें तो ये जो अगर 15 बिलियन की अमाउंट जो इन्वेस्ट इन्वेस्ट करने वाला एयरफोर्स या फिर अभी नेवी जो खरीद रहा है, तो ये सूटेबल लगता है, क्योंकि अगर इंडिया में बन रहा है तो जॉब प्रोस्पेक्ट इसमें बढ़ सकते हैं, या फिर इंडियन के जो इंजीनियर्स हैं वो इससे कहीं ना कहीं इस टेक्नोलॉजीज को कैसे बनाया है या फिर किस तरीके के इसमें असेंबलिंग हुई है, ये कुछ सीख सकते हैं। फिर अग, दूसरा अगर अगर इम्पोर्टेंट मैं अगर आपको ये आंसर दूं कि क्या ये Super Hornet खरीदना इंडिया के लिए अफोर्डेबल है या क्या इसको खरीदना चाहिए, तो देखिए सबसे पहले अगर आपको मालूम ना होगा कि जो हमारे पास एक ही aircraft carrier है जो कि विक्रमादित्य aircraft carrier है, ठीक है, तो इस सिनारियो में क्वेश्चन ये उठता है कि ये जो Super Hornet है ये लैंड से ऑपरेट किया जा सकेगा इजीली, और इसमें जो लैंड ऑपरेटिंग सिस्टम्स हैं या फिर जो इसकी कॉस्ट पर फ्लाइट है वो बहुत कम है as compare to other flights. और या फिर अगर हम रफाल भी खरीद रहे हैं उस तरीके से जो आप डीप इनसाइड अगर मैन्यूवरिंग कैपेसिटी होगी या फिर जो दूर तक उसकी कॉस्ट जो है वो बहुत ज़्यादा होती है पर फ्लाइट। तो इस कंडीशन में ये जो Super Hornet फ्लाइट है वो इंडिया के लिए बेसिकली सूट करेगा। तो इसमें क्या है कि जैसे ये Super Hornet जो है वो एक aircraft carrier के चलते जो मल्टी रोल फाइटर की ये भूमिका निभा सकता है और ये लीस्ट एक्सपेंसिव है Aircraft पर फ्लाइट जैसा मैंने आपको बताया, और इसमें जो एडवांस सर्वेबिलिटी है और कंटिन्यूअस रिवोल्यूशन इसमें हो सकेंगे, ये सब जो कंडीशंस इसको बनाते हैं कि ये जो Aircraft इंडिया के लिए सूटेबल किया सकेगा। और इससे अगर हम देखें कि बोइंग कंपनी जो ये बना रही है Aircraft, इसमें ये भी बोला गया है कि अगर मैं बोलूँ टाइम टू टाइम जो क्रिटिकल मिशन सिस्टम जो होते हैं जैसे रडार हो गया, मिशन कंप्यूटर हो गया, सेंसर्स हो गया, इन सब में कंटिन्यूअस इंप्रूवमेंट होंगे हर दो साल में, जो कि जो यूएस नेवी के डिलीवरिंग डिलीवरिंग कैपेबिलिटीज़ के अंडर ये सब कुछ आएंगे। तो यहाँ पे यूएस की कंपनी जो है ये you know different तरीके के ऑफर्स भी ला रही है कि जैसे आपको हर दो साल में मेंटेनेंस की जो सिस्टम होगी वो हम प्रोवाइड कराएंगे। तो इस तरीके से अगर हम बोलें कि ये जो कॉस्ट है, अगर स्पेसिफिकली अगर हम देखें कि जो कॉस्ट इन्वॉल्व होता था अगर दूसरे Aircraft से, जो अगर मान लो नेवी की ज़रूरत है डीप ओशन में यू नो वॉच रखने के लिए, तो इस तरीके के सिचुएशन में ये जो अगर Aircraft बोलो तो ये इंडिया की सूटेबिलिटी के लिए अकॉर्डिंगली इसको जस्टिफाई करेगा। सो, अगर इस सेशन में मैं आशा करता हूँ कि आपको इस, इस सेशन में कुछ नया सीखने को मिला होगा। So that's it for today, thank you as always for joining.